नमस्कार दोस्तों, एक पिता अपने दो बेटा बेटियों के साथ खेत पर कीटनाशक का छिड़काव करने के लिए गया था और कुएं से पानी निकालने के दौरान ही तीनों को मृत घोषित कर दिया गया है। इस खबर की जानकारी के बाद परिवार सहित पूरे गांव में गम का माहौल है और पूरा मामला है जो सिवनी के धूमा थाना क्षेत्र के थपारा गांव से निकल कर आ रहा है। पुलिस ने बताया कि थपारा गांव के रहने वाले सुभाष पिता गंगाराम साहू मंगलवार को अपने बेटे और बेटी के साथ मसूरी की फसल में दवा छिड़कने के लिए खेत पर गए थे। काम करने के दौरान सुभाष का तेरह वर्षीय बेटा अर्पित कुएं से पानी निकाल रहा था और पैर फिसलने के दौरान इस बड़ी घटना को अंजाम मिला है। उसे देखने के बाद पिता और बेटी दोनों ही कुएं में उतर गए हैं, जिसके दौरान तीनों को मृत घोषित कर दिया गया है। काफी देर तक तीनों के खेत से कोई नहीं दिखा है तो आसपास के रहने वाले लोग मौके पर पहुंचे हैं और तलाश करने के दौरान इस पूरे मामले का खुलासा हुआ है, जिसके बाद धूमा थाने में पुलिस में सूचना दी है, जिसके बाद पुलिस अध्यक्ष राकेश सिंह मौके पर पहुंचे हैं और पंचनामे के बाद तीनों के शवों को बाहर निकलवाने के बाद पीएम के लिए भिजवाया, जिसके बाद बताया जा रहा है कि पूरे गांव में गम का माहौल है। तो दोस्तों बड़ी खबर थी, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते हुए कमेंट अपनी राय जरूर दें।